हेलो बच्चों, this is RG welcoming you on the behalf of Goyal classes. हम पढ़ रहे हैं चैप्टर सॉल्यूशंस एंड उसमें पहुंच चुके हैं अपनी लास्ट Concentration Term पे जिसका नाम है नॉर्मेलिटी। फाइन, अपने आप में काफी ज्यादा फेमस है ये टर्म और काफी ज्यादा बार मैंने देखा है कि बच्चे इससे डरते हैं। क्लियर? पर नॉर्मेलिटी यार बहुत ही आसान चीज है, ठीक है ना। एंड नॉर्मेलिटी समझने के लिए हमें पहले 3-4 टर्म्स क्लियर होने चाहिए। अगर वो सारी बातें क्लियर हैं तो यार नॉर्मेलिटी में कुछ भी नहीं है, ठीक है ना। तो वो तीनों चारों टर्म्स बेसिकली क्या है? One is valency, second one is valency factor, third one is equivalent या you can say gram equivalent mass, and D is number of gram equivalents. Fine. आपके दिमाग में क्वेश्चन उठ रहे होंगे कि यार ये पता नहीं क्या आ गया इक्विवेलेंट। अरे ठीक है ना भाई, यही तो बताने के लिए हमने शुरू किया है कि ये चार टर्म्स क्लियर होने चाहिए तो आपको नॉर्मेलिटी बिल्कुल डन हो जाएगा। तो वैलेंसी से स्टार्ट करते हैं। बहुत ही आसान चीज है। वैलेंसी बेसिकली क्या है? Combining capacity of an atom. यार ये तो नाइन्थ का टॉपिक है, क्लियर? किसी भी एटम की कंबाइनिंग कैपेसिटी, क्लियर? पर फिर उसमें भी एक बहुत बड़ी दुविधा है। जैसे इसमें बात करते हैं ऑक्सीजन की 2 वैलेंसी होती है, हाइड्रोजन की 1 होती है, सोडियम की 1 होती है, ठीक है ना, कैल्शियम की 2 होती है, मैग्नीशियम की 2 होती है, क्लोरीन की 1 होती है। फाइन। कई बार बच्चे कहते हैं सर क्लोरीन की -1 है। देखो याद रखो वैलेंसी नहीं है -1, ऑक्सीडेशन नंबर है -1। वो चार्ज है उसका -1 की, वो एक इलेक्ट्रॉन लेके अपने आप को स्टेबल करना चाहता है, इसलिए वो कैटायन नहीं एनायन बनेगा और उसके ऊपर चार्ज -1 होगा, ठीक है ना। ये उसके ऊपर चार्ज है। हमें कंबाइनिंग कैपेसिटी की बात करनी है। वैलेंसी होती है किसी के साथ जुड़ने की क्षमता। यार वो नेगेटिव कैसे हो सकती है? आप किसी के साथ जुड़ना चाहते हो तो वो आपकी कैपेसिटी नेगेटिव थोड़ी हो सकती है। तो ये बेसिकली पॉजिटिव ही आएगा। Valency is always a positive entity. वो जो हम बनाते हैं ना कि भाई क्लोरीन -1 आना चाहिए, ऑक्सीजन -2 आना चाहिए, वो उसका चार्ज है। तो ये उसकी कंबाइनिंग कैपेसिटी है जो कि हमेशा पॉजिटिव रहने वाली है। क्लियर? एंड सेकंड बात करते हैं वैलेंसी फैक्टर की। ये हमें जरूरत पड़ती है बेसिकली मॉलिक्यूल्स के फंडे में। क्लियर? जैसे सपोज HCl है, H2SO4 है, Al2O3 है सपोज इन केसेस में, तो बड़ा सिंपल सा फंडा है। जब एटम्स है तब हम वैलेंसी की बात करते हैं, वैलेंसी फैक्टर जब ये बात करते हैं मॉलिक्यूल्स में, क्लियर। तो HCl को क्या करिए, तोड़िए, और बड़े ही आसान फैक्ट में अगर हम समझें तो टोटल पॉजिटिव चार्ज या टोटल नेगेटिव चार्ज निकाल लो, बस कुछ मत करो, टोटल पॉजिटिव चार्ज निकाल लो। कितना है टोटल पॉजिटिव चार्ज? 1, तो बस वैलेंसी फैक्टर क्या है, 1। जैसे यहां पे निकालो H plus and SO4 minus, मैंने टोटल पॉजिटिव चार्ज बोला है तो यहां पे 2 आ जाएगा, क्योंकि दो हाइड्रोजन के आयन है ना, तो ये अल्टीमेटली वैलेंसी फैक्टर क्या हो गया, 2। देखो total positive charge 2 into 1 या फिर टोटल नेगेटिव चार्ज, क्लियर। अब ऐसे यहां पे भी देख लो, एल्यूमिनियम +3 ऑक्सीजन -2, क्या जितने एल्यूमिनियम थे हमने ले लिए? नहीं, इसके आगे 2 आएगा, इसके आगे 3 आएगा। अब ले लो, चाहे टोटल पॉजिटिव चार्ज कितना आ गया है, 6 आ गया, 2 इंटू 3 6 आ गया। टोटल नेगेटिव चार्ज कितना आ गया है, वो भी 6 आ गया। इसको करने का एक और तरीका भी था कि अगर मैं Al2O3 को जब आयंस में तोड़ रहा हूं, अगर मेरे को इस तरीके से नहीं करना है कि भाई इनका टोटल निकालना है, तो बड़ा सिंपल सा फैक्ट है, जो प्लस का चार्ज आ रहा है और जो माइनस का चार्ज आ रहा है उसका एलसीएम ले लो। 3 एंड 2 का अगर हम एलसीएम लेंगे तो ये मेरे पास क्या आ जाएगा, 6। इस तरीके से भी कर सकते हैं। वो तब करना है जब हम ये नहीं करना चाहते। ये करने का मतलब है आप जब इसे आयंस में तोड़ रहे हो तब उसकी गिनती भी सामने लिखनी है। Is that thing clear? तो यहां पे अगर आपने तोड़ा है तो सामने गिनती नहीं लिखी तो एलसीएम लेना है चार्जेस का। यहां पे देख लो, अगर आप ये गिनती नहीं लिखना चाहते तो +1 और -2, 1 और 2 का एलसीएम बेसिकली 2 आ जाएगा, कोई भी दिक्कत, क्लियर। तो दो टर्म्स क्लियर हैं। Let's move to the third term, that is gram equivalent mass. So gram equivalent mass basically क्या चीज है, जैसे मोलर मास क्या होता है, एक मोल का मास, वैसे ही ग्राम इक्विवेलेंट मास क्या हो गया, एक इक्विवेलेंट का मास। एंड आगे ग्राम का मतलब क्या है, represented in grams. Equivalent mass, एक इक्विवेलेंट का जो मास है जब हम उसे ग्राम में रिप्रेजेंट कर देते हैं वो बन जाता है gram equivalent mass. The mass of one equivalent represented in grams. Equivalent का मास जब ग्राम्स में रिप्रेजेंट होता है तो वो बन जाता है ग्राम इक्विवेलेंट मास। सब कुछ ठीक है यार। इक्विवेलेंट क्या है? इक्विवेलेंट बेसिकली मोल्स की तरह डिफाइन किया गया टर्म है। जैसे हम किसी भी चीज की गिनती को मोल्स में बता सकते हैं, वैसे ही इक्विवेलेंट्स में भी बता सकते हैं, ठीक है ना। वो हम फोर्थ टर्म में क्लियर कर लेंगे कि ये गिनती कैसे निकाली जाती है, पर अब तक के लिए आप मान सकते हैं कि इक्विवेलेंट्स बेसिकली मोल्स की तरह गिने जाने वाला ही एक टर्म है। क्लियर? तो ग्राम इक्विवेलेंट मास बेसिकली कैसे निकाला जाता है? ग्राम इक्विवेलेंट मास बेसिकली उसके ग्राम मॉलिक्यूलर मास। फाइन। अगर मैं यहाँ पे ग्राम लिख रहा हूं तो यहाँ पे भी ग्राम लिखना पड़ेगा, तो सिंपली हम समझने के लिए फिलहाल समझ सकते हैं। Equivalent mass is molar mass upon valency factor. आप यहाँ लगा सकते हैं ग्राम, फिर यहाँ भी ग्राम मॉलिक्यूलर मास लिख लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फाइन। तो डिवाइड बाय क्या आ जाएगा? वैलेंसी फैक्टर। यानी कि मैं वैसे ही अगर सॉल्व करूं HCl का, H2SO4 का, Al2O3 का, तो HCl का मेरा वैलेंसी फैक्टर क्या आया था? 1। यानी कि अगर इसका इक्विवेलेंट मास निकालना हो तो वो बेसिकली क्या आ जाएगा, जिसका मोलर मास है यानी कि 36.1 डिवाइड बाय, तो ये यही आ गया है। अगर इसका निकालना हो तो देखो इसका वैलेंसी फैक्टर 2 आया था हमारे पास अभी, यानी कि इसका इक्विवेलेंट मास बेसिकली क्या बन जाएगा, जो इसका मोलर मास है यानी कि 98 डिवाइड बाय 2 यानी कि 49। सोचिए जरा, सोचिए, 98 ग्राम का एक मोल बनता है H2SO4 का और 49 ग्राम का एक इक्विवेलेंट, यानी कि हम इक्विवेलेंट्स जो है वो इस तरीके से गिन पाएंगे कि कितने इक्विवेलेंट्स प्रेजेंट है। क्लियर? तो Al2O3 में क्या है, वैलेंसी फैक्टर क्या आया था 6, एंड इसका इक्विवेलेंट मास क्या आ जाएगा, इसका मोलर मास कितना है 54, 48, 102 डिवाइड बाय 6, 17 आ गया। कोई दिक्कत? This is how to calculate the equivalent mass. कोई दिक्कत? तो यहां पे हम बात करते हैं नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट्स। अब नंबर ऑफ मोल्स कैसे निकले थे? Given mass upon molar mass. याद करिए नंबर ऑफ मोल्स कैसे निकले थे, given mass upon molar mass. तो नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट्स कैसे निकलेंगे? Given mass upon equivalent mass. यार जब number of moles given mass upon equivalent molar mass था तो नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट्स भी क्या होंगे, given mass upon equivalent mass ही होगा ना। अब गिवन मास तो गिवन मास है यार, सल्यूट का जो भी होगा ना, या कुछ किसी भी चीज का होगा, और इक्विवेलेंट मास हमारे पास निकालना आता है। इक्विवेलेंट मास का हमारे पास फैक्ट है molar mass upon valency factor, तो इसका हमारे पास फैक्ट है given mass upon equivalent mass क्या है, molar mass upon valency factor. Clear? तो ये बेसिकली क्या आ गया है, given mass upon molar mass into valency factor ऊपर ले गया। यार ये देखा देखा नहीं लगा, ये तो मोल्स ही बन गए, यानी कि नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट्स भैया क्या होते हैं, number of moles into valency factor ही होते हैं। Is that clear? बहुत ही आसान डिडक्शन हो गया है। Number of gram equivalent given mass upon equivalent mass था, equivalent mass molar mass upon valency factor है, ये ऊपर चला गया है तो given mass upon molar mass into valency factor हो गया है, and this is comes out to be number of moles. लफड़ाई खत्म हो गया यार, सारे का सारा, सारे का सारा सार इसी बात पे खत्म हो गया। क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ मोल्स हमें निकालने आते हैं, वैलेंसी फैक्टर हमें निकालना आता है, तो फिर ये किस बात की भला भाई, ये तो हो जाएगा, कोई भी दिक्कत। क्लियर? तो अब हम करके देखते हैं नॉर्मेलिटी। अब ये बहुत ही ज्यादा आसान लगेगा क्योंकि we are done with these type of terms. Clear? तो let's move to the term normality. So normality में बेसिकली क्या है, देखो number of gram equivalents of solute upon volume of solution in liters. Molarity क्या थी, सेम सी तो टर्म लग रही है। मोलैरिटी क्या थी, number of moles upon volume of solution in litres. तो नॉर्मेलिटी क्या है, number of gram equivalents upon volume of solution in litres. Same ही तो बात है यार। अब आपकी जैसे इच्छा है कर लो, नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट्स आपको given mass upon equivalent mass की फॉर्म में लिखना है तो वैसे लिख लो। क्या बन जाएगा ये, given mass of solute upon equivalent mass of solute into यहाँ पे 1 upon volume of solution in litres.
Fine. आपको इक्विवेलेंट मास निकालना आता है, आप ये सॉल्व करिए यार, अदरवाइज इतने पंगे में पढ़ना ही क्यों है, एक शॉर्टकट ही ले लेते हैं। नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट्स अभी अभी सॉल्व किए हैं, क्या आ गए थे? Number of moles of solute into valency factor and upon volume of solution in liters. कोई दिक्कत? अभी अभी सॉल्व किया ना, नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट्स क्या आ गए? Number of moles of solute into valency factor upon volume of solution in liters. क्या दिक्कत है यार, ये तो बहुत ही आसान काम निकल गया। ये आ गया है मोलैरिटी इनटू वैलेंसी फैक्टर, पूरा ही खोल दिया। क्यों? नॉर्मेलिटी बेसिकली क्या आ गया है? Molarity into valency factor, number of moles of solute upon volume of solution, ये तो मोलैरिटी आ गया, मोलैरिटी तो निकालना आता ही था, तो नॉर्मेलिटी भी आ गया ना, कोई भी दिक्कत? Clear? So we are done with the normality part. Let's have a numerical of normality so that it must be 101% clear. कोई दिक्कत? So next we have is calculate the normality of 294 gram of H2SO4 dissolved in 2 liter of aqueous solution. हमें नॉर्मेलिटी निकालनी है इस चीज की, तो यार मैं ना दो तरीकों से सॉल्व करके दिखाता हूं। आप नॉर्मेलिटी जो है वो क्या था? Given mass of solute upon molar mass of, नहीं sorry, equivalent mass of solute into 1 upon volume of solution in liters. ये हमारे पास वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन दिया हुआ है, क्लियर? एंड एक मेरे पास क्या था? Normality is equal to molarity into valency factor, है ना। शंका दूर हो जाएगी ये वाले फॉर्मूले की एंड बहुत ही ज्यादा आसान लगने लग जाएगा, कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाएगा अगर हम ये इससे आंसर डिड्यूस कर पाते हैं तो। गिवन मास ऑफ सॉल्यूट 294, कोई दिक्कत? इक्विवेलेंट मास निकाला था H2SO4 का, निकाला था ना, 49 आया था, into 1 upon volume of solution कितना दिया हुआ है? 2 दिया हुआ है लीटर्स में, कोई दिक्कत? तो ये कितना आ गया है, सॉल्व कर लो। This is, ये कट के 6 आ गया है, ये 3 आ गया, यानी कि final answer is 3 normality. Clear? अब यहां से भी देख लेते हैं मोलैरिटी क्या होता है। देखो पता चक्कर क्या है, फंडा कुछ नहीं है, इक्विवेलेंट मास से थोड़ा सा डर लगता है और कुछ नहीं है। मोलैरिटी क्या है? Given mass upon molar mass किसका, सल्यूट का, यहां भी किसका, सल्यूट का, इनटू वैलेंसी फैक्टर है ऊपर, नीचे volume of solution in litres. देखो ये तो सारे का सारा फॉर्मूला ही है ना मोलैरिटी का, given mass upon molar mass into volume of solution. ये वैलेंसी फैक्टर इधर पड़ा है, गिवन मास कितना है 294, मोलर मास बस तुम्हें ये सॉल्व कर सकते हो यहाँ से, कितना आ जाएगा 98 होता है। वैलेंसी फैक्टर H2SO4 का 2 आ गया, fine, and volume of the solution भी कितना है 2। ये वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन दिया वो वैलेंसी फैक्टर हमने निकाला था, कोई दिक्कत। तो ये अल्टीमेटली ये भी कितना आ गया, 3 आ गया ना भाई, ये कट गया एंड ये 3 आ रहा है, सेम ही तो आ गया, कोई दिक्कत, समझ आ गई ना बात भाई। मोलैरिटी निकाल लो चाहे ये निकाल लो। अब बेसिकली जो चार टर्म यूज किए थे याद करिए क्या था, valency, valency factor, equivalent mass and number of gram equivalents. अगर तो इक्विवेलेंट मास वगैरह का कंसेप्ट यूज करना, देखो ये नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट्स है, ये पूरे का पूरा term number of gram equivalents है। अगर नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट्स या इक्विवेलेंट मास जैसा टर्म यूज करना है तो ये फॉर्मूला हो गया, और अगर आपके दिमाग में वैलेंसी फैक्टर क्लियर है तो ये फॉर्मूला हो गया। मतलब अब तो चारों टर्म्स की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, उसमें से दो का हमने अलग फॉर्मूला बना लिया, दो से अलग फॉर्मूला बना लिया, कोई दिक्कत, पूरे का पूरा नॉर्मेलिटी खुल चुका है। Fine, so wait for the assignment. जो आपके असाइनमेंट है वो बेसिकली आपको करने के बाद टेक्स्ट कर दी जाएगी। टिल then पढ़िए और लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। Thank you so much.